A factory has machines that produce toys. अब एक बड़ी सी फैक्ट्री थी जिसके अंदर कुछ मशीन्स लगे हुए थे जिससे कि टॉयज का प्रोडक्शन होता था, which are then packed by factories workers. अब वो जो टॉय जो प्रोड्यूस होता था तो फैक्ट्री में जितने भी वर्कर्स काम करते थे वो उन टॉयज को पैक करते थे। वन डे, एक दिन, ईच मशीन प्रोड्यूस्ड 14 टॉयज। एक मशीन ने, ध्यान रहे सिर्फ एक मशीन ने 14 टॉयज प्रोड्यूस किए। ये किसी एक दिन की बात हो रही है। And each worker packed 2 toys, और हर वर्कर ने सिर्फ 2 टॉयज को पैक किया। So that a total of 40 toys remained unpacked. और ये सब करने के बाद फिर भी 40 टॉयज जो थे, जो कि प्रोड्यूस हो चुके थे, लेकिन फिर भी पैक फिर नहीं हो पाए। प्रोड्यूस होने के बाद भी वो पैक नहीं हो पाए, रिमेन्ड अनपैक्ड। एडिशनली, इसके बावजूद एक और कंडीशन हमें शायद यहाँ दी हुई है कि the number of workers that day was 8 less than 7 times the number of machines. जिस दिन की यहाँ पे बात हो रही है उस दिन जो नंबर ऑफ वर्कर्स थे वो 8 कम थे 7 times the number of machines. How many machines and workers are there? अब हमें ये बताना है कि यहाँ पे कितने मशीन है और कितने वर्कर इस फैक्ट्री में काम करते हैं। तो जो चीज़ हमसे पूछी गई है, जैसा कि हम करते आए हैं, उन चीज़ों को हम अपनी वेरिएबल्स मान लेते हैं। जैसे कि हमें पूछा गया है कि पहली चीज़ कितने मशीन है उस फैक्ट्री में, तो हम मान लेते हैं कि जो मशीन है उस फैक्ट्री में टोटल वो एम मशीन्स हैं। और फिर हमसे पूछा गया है कि कितने वर्कर्स हैं यहाँ पे, तो हम मान लेते हैं कि उस फैक्ट्री में, उस फैक्ट्री में कुछ डब्लू वर्कर्स काम करते हैं। एक बार हमने ये माना, अब हम वापस से इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं और हर चीज़ को एम और डब्ल्यू के टर्म्स में लिखने की कोशिश करते हैं। लेकिन ये लास्ट सेंटेंस जो है यहाँ पे, ये वाला पार्ट एडिशनली के बाद वाला पार्ट, ये अपने में एक पूरा सेंटेंस है। तो इसको हम चाहें तो सबसे पहले इसको Math की भाषा में कन्वर्ट कर सकते हैं, मैथमेटिकल इक्वेशन इससे बना सकते हैं। हालांकि हम ऊपर से भी शुरुआत कर सकते हैं, लेकिन इसका काम पहले यहाँ पे तमाम करना चाहें अगर हम, तो हमसे पूछा गया है कि उस दिन जो नंबर ऑफ वर्कर्स थे, यानी कि यहाँ पे बात हुई, इसकी जगह मैं डाल सकता हूँ डब्लू, जो यहाँ पे नंबर ऑफ वर्कर्स थे वॉज 8 लेस, 8 लेस का मतलब हुआ 8 कम, कितने में से? 7 times the number of machines. Number of machines को हमने यहाँ पे मान के रखा है एम, इसका 7 टाइम्स हो जाएगा 7m, and 8 less than this thing, इससे 8 कम यानी कि 7m माइनस 8।
ये दोनों हमें बराबर दिए हुए हैं। Additionally the number of workers that day was इतना माइनस एट। तो ठीक है, इनको हम आपस में बराबर कर देते हैं कि चलो ठीक है भाई, तुम ये कह रहे हो तो हम मान लेते हैं कि उस दिन जो वर्कर्स थे W, वो थे सेवन एम माइनस एट के बराबर, सेवन एम माइनस एट। तो यहाँ से हमें हमारी पहली इक्वेशन मिल गई। अब चलिए वापस इस क्वेश्चन को यहाँ पे पढ़ा जाए। One day each machine produced 14 toys. अब हर मशीन 14 टॉयज प्रोड्यूस कर रही है, तो हमारे पास टोटल एम मशीन्स थे। तो यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ कि टोटल टॉयज प्रोड्यूस्ड कितना होगा, total toys produce, P R O D U C E D, total toys produced कितना होगा, तो 14 एक मशीन बना रही है, तो एम मशीन्स 14 एम, इतने सारे 14 टाइम्स एम इतने सारे टॉयज बनाएगी। ईच वर्कर पैक्ड 2 टॉयज। तो हमको, हमने यहाँ पे मान के चला था कि हमने यहाँ पे माना था कि total number of workers W है, तो अगर एक वर्कर 2 टॉयज पैक करता है तो यहाँ पे हम क्या बोल सकते हैं कि total toys packed, total toys जो कि पैक्ड हुए प्रोड्यूस होने के बाद वो कितने होंगे, तो एक वर्कर 2 टॉय पैक कर रहा है तो, तो W workers W times 2 यानी कि टू डब्ल्यू इतने टॉयज पैक करेंगे। लेकिन ये करने के बाद भी, लेकिन ये करने के बाद भी 40 टॉयज रिमेन्ड अनपैक्ड, यानी कि इतने टॉयज प्रोड्यूस हुए, इतने टॉयज पैक्ड हुए, तो जो इनका डिफरेंस है, जो टॉयज बच गए पैक होने के लिए, वो हमें, वो हमें 40 के बराबर दिया हुआ है। यानी कि हमारी दूसरी इक्वेशन क्या हो जाएगी, 14 times M minus 2 times W, ये हो जाएगा 40 के बराबर। ये हमारी दूसरी इक्वेशन हो गई। बस अब हमने एक बार इस पूरे वर्ड प्रॉब्लम को मैथमेटिकल इक्वेशन में कन्वर्ट कर लिया, तो बस अब हमारा काम इतना सा बचा है कि इन दोनों इक्वेशंस को, जिसमें दो वेरिएबल से डब्ल्यू और एम, इनको साथ ही साथ सॉल्व कर देना है। यानी कि ये हो गए अब pair of linear equations in two variable, जिसको हम किसी भी मेथड या तो सब्स्टिट्यूशन, एलिमिनेशन या फिर जो भी मेथड से आप चाहें इसको सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन जब मैं इन इक्वेशंस को यहाँ ध्यान से देख रहा हूँ तो मुझे पहले इक्वेशन में तो डायरेक्टली दिख रहा है कि डब्ल्यू की वैल्यू मुझे एम की टर्म्स में डायरेक्टली दी हुई है, यानी कि एक डब्ल्यू जो है वो सेवन एम माइनस एट के बराबर है। तो मैं काम करता हूँ, इस डब्ल्यू की वैल्यू सेवन एम माइनस एट को मैं यहाँ डाल देता हूँ इस डब्ल्यू की जगह। तो यहाँ पे जो मेरी नई इक्वेशन आएगी उसमें सिर्फ m रहेगा और फिर वो linear equation in one variable बन जाएगा जिसको मैं सॉल्व कर सकता हूँ। तो चलिए बस वो काम यहाँ पे किया जाए। तो फिर मेरे पास आ जाएगा fourteen m minus two times two times इस w की जगह मैं डाल दूंगा seven m minus eight, seven m minus eight equal to fourteen, equal to forty. और इसको हम यहाँ पे सॉल्व करने की अब कोशिश करते हैं। तो ये फिर यहाँ से मुझे दे देगा Fourteen m minus negative two को अब हम यहाँ पे सेवन एम से मल्टीप्लाई करेंगे तो मेरे पास आ जाएगा नेगेटिव फोर्टीन एम। फिर इस नेगेटिव टू को हम नेगेटिव एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो मेरे पास आ जाएगा पॉजिटिव सिक्सटीन इक्वल टू फोर्टी के बराबर। लेकिन चलिए फिर देखते हैं कि आगे क्या मिलेगा हमें। लेकिन यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो 14m और ये 14m तो आपस में कैंसिल हो गए और यहाँ पे हमारे पास आ गया 16 बराबर 40। ये तो कभी भी पॉसिबल ही नहीं हो सकता है, 16 40 के बराबर आखिर कैसे हो सकता है? तो इससे हमें ये पता चला कि इस कंडीशन को तो हम लोग सॉल्व ही नहीं कर सकते हैं। हमने पूरा प्रॉब्लम पढ़ा, उसको मैथमेटिकल इक्वेशन में कन्वर्ट किया, लेकिन जब हम आगे सॉल्व करने गए तो फिर हमने देखा कि 16 40 के बराबर आ गया और ये तो कभी पॉसिबल ही नहीं है। तो यानी कि इसका सॉल्यूशन हम समझ ही नहीं पाएंगे, इसका सॉल्यूशन हम बना ही नहीं सकते हैं। और एक्चुअली इसको समझने का एक और तरीका ये भी हो सकता है कि जैसे अगर मैं इस इक्वेशन को यहाँ पे देखूँ तो यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि इसके जो तीनों टर्म्स हैं वो टू के फैक्टर्स हैं, तो मैं दोनों साइड टू से डिवाइड कर देता हूँ। तो ये फिर मुझे क्या दे देगा, तो ये हो जाएगा fourteen m divided by two minus two W divided by two equals to forty divided by two. ऊपर और नीचे टू से डिवाइड करूँगा तो ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा सेवन, ये और ये हो जाएंगे वन, ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा ट्वेंटी, यानी कि सेवन एम माइनस डब्ल्यू वो ट्वेंटी के बराबर हो जाएगा। और अगर मैं इसको थोड़ा सा इस तरीके से लिखने की कोशिश करूं तो मैं यहाँ से बोल सकता हूँ कि अगर मैं दोनों साइड डब्ल्यू जोड़ दूं, तो अगर मैं दोनों साइड डब्ल्यू जोड़ दूं तो इधर से डब्ल्यू डब्ल्यू चले जाएंगे, इधर से बच जाएगा सेवन एम और इधर आ जाएगा ट्वेंटी प्लस डब्ल्यू। अब दोनों साइड में ट्वेंटी सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ तो यहाँ आ जाएगा seven m minus twenty, twenty minus twenty cancel, इधर सिर्फ डब्ल्यू बच जाएगा। तो यहाँ से डब्ल्यू की वैल्यू आ गई सेवन एम माइनस ट्वेंटी और यहाँ पे डब्ल्यू की वैल्यू थी सेवन एम माइनस एट। ये कैसे पॉसिबल हो सकता है? या तो सेवन एम में से हम सेम चीज़ घटाते तभी जाके हमको डब्ल्यू मिलता, लेकिन यहाँ सेवन एम में से ट्वेंटी घटाया जा रहा है, यहाँ सेवन एम में से एट घटाया जा रहा है और दोनों डब्ल्यू के बराबर है, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है। इसी वजह से यहाँ पे हमें इसका कोई सॉल्यूशन मिल नहीं पाएगा।